अब सीधे रुख करते हैं खबरों के और ब्लैक फंगस ने बुधवार को फिर एक संक्रमित की जान ले ली है इलाज के दौरान IGIMS में उसकी मौत हुई है 24 घंटे में 11 नए मौामले सामने आये हैं जैसे पटना के दो बड़े संस्थानों में भरती मरीजों की संक्या अब 194 हो गई है इसमें कुछ की सरजरी की जा रही है और कुछ का इंजेक्शन से इलाज किया जा रहा है मरीजों की संक्या पढ़ते ही अब काला राज के इंजेक्शन की भी भारी किल्लत हो गई है अस्पतालों को जो कोटा अलोट किया गया है वह भी अब खत्म हो रहा है इंद्रा गांधी आगरविज्ञान संस्थान में बुदवार को 24 घंटे में 6 नए संक्रमित भरती हुए हैं पटना इम्स में 3 नए संक्रमितों को एलाज के लिए भरती किया गया है पटना मेडिकल कॉलेज में 2 और नालंदा मेडिकल कॉलेज में एक नया मौमला सामने आया है इसके अलावा नीजियस पतालों की OPD में भी संक्रमितों की संख्या तेजी से बढ़ रही है हाला कि अभी जांच में पुष्टी नहीं हो रही है पटना में कुल भरती संक्रमितों की संख्या 194 है नीजियस पतालों का डेटा भी विभाग को नहीं मिला है इस कारण से संक्रमितों की संख्या और संक्रमन से मौत का आकड़ा भी विभाग के पास देल से पहुँच रहा है और इसी खबर पर अधिक जनकारी के लिए हमारे वरिष्ट संबाद दाता शशांक दूबे हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं शशांक जिस तरीके से ये देखा जा रहा है कि राज्ज में लगातार ब्लैक फंगस का खत्रा जो है वो बढ़ता ही जा रहा है क्या है ताजा हालात वहां के दिखे मैं नियाद खुट मस्कूर बात है कि पूरे विहार में आउस्तन कहा जाए तो जो मेको और माइको सिष है तो ब्लैक फंगर की कहते हैं उसकी संख्यात तेरी से बढ़ रही है पीश के करीब रोज नहें मामिले आउस्तन यह बिहार में देखे जा रहा है पूरे विहार में आज तक की बात कर दिया जाए जो रिपोर्टेट केसे जिनको आपका सब्टेक बहुत ज़्यादा इसे पीसे हैं जो प्राइवेट होस्तन में इलाज कर रहा है तो जो रिपो कर रहा है का ब्लैक फंगस का वह है पत्ना का आईजय में वहाँ एक सो दस वेड़ है इस पाटिकुलर फंगल के लिए एक सो दस वेड़ों में वहां पर इलाद किया जा रहा है और वहीं पर सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया गया है उसके अलावा जिस तरह से माम इन्स में भी 50 बेटे रहे हैं जिनको 70 बेट करने पर काम चल ला है यहीं जिस तरह से मामले पढ़ रहे हैं वह बेटों के संख्या बढ़ाने पर काम कर लाए उसके लाबा पत्ना के रूबन हस्पिटल या अन्द कई प्राइवेट होस्पिटल में इस इलाज चल लाए है उन सरकारी आकड़ों के मताबित कल स्थाम तक के जो आकड़े हैं उसके मताबित ब्लैक फंगस से नौ लोगों के बिहार में तक मौत हैं कल एक मौत आईजे में इसमें हुई है और दो मौते कल रूबर होस्पिटल में पटना के प्रीजियर पतार ने इस तरह 9 मौते बिहा जो काफी जिसकी किल्लत बताई जा लिए रास्रकाथ को इसका तो प्रीजियर रहे होता है और बताया जा रहा है कि कमी हो रहे है तो कहीं न कहीं पूरा जो ब्लैक फंगस से उसके महामारी गोशित कर दिया गया है एपेडेमिक एक कर दात को ले लिया गया है तेकिन वो चैलेंजिंग धर पटना में एक तरह से काफी ज़्यादा इनकील अस्पतालों में मरी जब आते होगी जी बिल्कुल लेकिन जिस तरीके से कोरोना का खत्रा बिलागतार बढ़ा हुआ है और कोरोना के मद्ध नजर ये देखते हुए ये भी कहा जा सकता है कि अस्पतालों में भी बेट की कमी है वहीं दूसरी तरफ अब ब्लैक फंगस ने भी दस्तक दे दी है और राज सरकार ने इसे महमारी भी घोशित कर दिया है तो क्या जिस तरीके से राज सरकार ये आंकड़े दे रही है या फिर ये कह रही है कि कोरोना जी ब्लैक फंगस का ये जो खत्रा है पटने के लिए जो भी सरकार के तरफ से इंताजाम किये गए हैं तो क्या जमीनी अस्तर पर भी उस तरीके के इंताजाम किये गए हैं या फिर ये सिर्फ सरकार दो़ारा ये सिर्फ मुहजवानी कह जा रहे हैं देखे नियाज सरकार ने तुर्ए के जरूर केया है उसके लावा एंत में और प्रिणा क्रेटमेंट हो रहा है कई medical colleges यो भीयार ही तमाव medical colleges लिया वहां निया है तोसिश की जा रहे हैं कि इसके लिए अलागी प्रस्ट्रिक बाट पनाया जाए उसके academic extremist को सामिल का लिया है देखे एक बीमारी है जो बहुत नहीं नहीं है थि अनकॉमन की बीमारी भी बहुत पॉमन होते जा रहे हैं खास करके उन मरीजों में जो कोविट कसेंट हैं और कोई भी सीवियर उनको इलनेस्टी जैसे आम तर पर पहा जागा था डायबिटिक भी आया थी लेकिन बहुत सार है इंट्वोटरेशिद बी जो इंजेक्शर है वो कहीं न कहीं किल्द है कि कैन सरकार ने राज्यों को कोटा वड़ित किया था और जब केसे बढ़ रहा है तो इसकी मांग ज्यादा बढ़े को ज़्यादा होगी और वो पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो दूसरा एक दवाई अचिवाहर इंटी के सर्दरा लगते हैं असके अलावा आसर लगते है और अएक मेडिशन कीप मेन को को पूरा एक करना होता है तो दूसरा कोई उपाय भी नहीं, इस तरह की तीजों से निपटने के लिए चाहे वो मेड़िसीन के थूँ हो या फिर संजरी के तूँ हो तमाम की देश्टा सुनिस्छित की जाए क्यों कि इस तरह से मरीज आ रहा है लेकिन आप इसरी हो पिड़ी पर रहते हैं। ऑप हो जब करेंडें ? होती है उससे निपटने के लिए सरकार को भी कोशिश कर रही है दिखें एक और महास्तों कोशिश सरकार ने शुरू की है हाम तर पर जब ब्लैक फंगस के मरीद जाते हैं तो पहले वह एंटी डॉक्टर के पास जाते हैं कि उनको नाक वे समस्या होती है या फिर साइनस के जब होगी जब ओपीडे में जाएंके तो वहाँ पर एक मेडिकल टीम होगी अर वो मेडिकल टीम जिसमें एंटी भी होंगे यह आतना खान के डक्तर होंगे आई सजन होंगे नीवरो सब्सक्राइब और तमाम लोग बेंदेक करेंगे या देखेंगे तिम के अंदर मीपोर तो किस तरह की ट्रेटमेंट दिरूए तो ओपीडी में इन तमाम तुजों कि स्कैनिंग हो जाएगी, आम सर्पर देखा जा रहा है कि लोगों को कई भावे को लगाने में कई दिन बीड जाते हैं और ऐसे में जो सीवियरिटी है तिम मरीजटी वो बढ़ जाती हैं, तो कहीं साथ, इंस्का सेक्टेर हेल्थ, इंस्का सेक्टर को ड经 edge करते हैं नहीं कोको देखना होगा म्योEr मैकोसी की धिष्टा में रखते ही इन द Hmang को किया जारा है और पहुत्का disparity उतावा करने सर्पाञrice जबाकी जो किया जारा है आज उसमें पूरे बिहार में एक बड़े पैमाने पर इसको लागू करना होगा तब ही इसको आप पन्पोर करता हैं ये किसी मरीदों करने का बढ़ देखा बिल्कुल शेटांग जिस तरीके से ब्लैक फंगस का खतरा लगतार बढ़ता जा रहा है इसको लेकर के जो भी हिल्थ स्ट्रॉक्चर है उसमें सुधार की जुरूत है नहीं तो ये आगी चल करके बहुती भयावा रूप ले सकती है बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार के लेकले वही कुरोना संकर्मन काल में राजनितिक दल सियासत का एक भी मौका हाथ से गवारा नहीं चाहते। शमलो तीन फिजदी वैक्सीन की बर्बादी का जिम्मेदार कौन है। शारकंड में क्यू हो रही है वैक्सीन बेकार। कुरोना के खिलाप लडाई में जहां कई राज केंद्र से वैक्सीन की सप्लाई बढ़ाने की मांग कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ कई ऐसे राजज भी हैं जिनको सप्लाई हुई कुल वैक्सीन का एक तेहाई से जादा हिस्सा बेबर्बाद कर चुकी हैं। वैक्सीन की बरवादी करने वाले राज्यों में जहारकंड देश में पहले पायदन पर पहुँच गया है। इसको लेकर विपक्ष सरकार पर हमला बर है। वैक्सीन को बरवाद होने से रोकने में बिफल रही है। और दूसरी ओर वैक्सीन के नाम पर घड़याली आसु बहाने का काम करती आई है। सरकार की ओर से भी पलटवार किया गया है। जिसमें जहारकंड सरकार के मंत्री बादल पत्र लेक ने बीजेपी पर निशाना साथती हुए कहा है कि वैक्सीन को लेकर दिये गए बयान निरादार हैं। और तथे से परे हैं। जहारकंड में सिर्फ 4.66 फीजदी ही वैक्सी बरवाद हुई है। साथी सीम सोरिन नहीं ट्रीट कर बैक्सीन की बरवादी के आँखनों को बताती हुए विपक्ष के सारे बयानों को गलत बताया है। इस आकरे की सत्यता क्या है इस पर तो हम बाद में बाद करेंगे। पहले हम माननिय से यह कहना चाहेंगे। यदि आप कम्यों को गिना सकते हैं। तो जो खूवियां हैं उसका स्रेव ही देने का साहस दिखा है। दिपक्ष की भी एक भूमिका होती है खास करके वैसे समय में जब इस देश, समाज, राज, पे संक्तर का समय हो, कुरोना जैसे महामारी का दौर हो, वैसे मैं उनसे सकारात्मक भूमिका निभाने की उमीद की जाती है। आप बताने कब हमें कश्ट करेंगे मानने हैं कि 20 लाख कड़ोर के धोसना में से कितने सुननी जारकन सरकार को नसीद है। बहराल इस स्यासी खेल में सबसे जादा कोई परिशान है तो वो है जारकन की आम जनता जो की वैक्सीन लगवाने के लिए रोज चक्कर काट रही है। फिर भी राज में वैक्सीन की बरबादी क्यों हो रही है और इसका जिम्मेदार कौन है जवाब देना पड़ेगा। VIP News, Newsdesk पहें चक्रवाती तुफान यास बुदवार सुबा और इशा के बाला सोर के नजदीक बहान घटा तट से ठकराया इस दोरान हवा की रफतार 130 से 40 किलोमेटर परती घंटे रही। दोपहर खरीब देड़ बजे तक तुफान कमजोर पड़कर बेहद खतरनाक से खतरनाक स्रेडी में बदल गया और 10 किलोमेटर परती घंटे की गती से बढ़ने लगा। इसके बाद तुफान का रात एक बजे पुर्वी सिह भूम के बहरा गोडा की जगा पश्मी सिह भूम के टोटो से जारखर में परवेश हुआ। उस समय गती 50 से 60 किलोमेटर परती घंटे थी। इधर यास के असर से राची समेत जारखंड के कीस जिलो में 24 घंटे से बारिश होती रही जमशेदपूर धनबाद में तेज हवा के कारण कई पेड बिजली पोल गिर गए जिसे बिजली आपूर्ती बाधित रही। 27 और 28 मई को भी पूरे राज में बारिश के आसार हैं। 28 और 29 में बाधित रही जिली आपूर वित pure खोरे चड़ लिए जिली आपचे पोली टेर से अजिली आपके काहती लिए। 29 और 21 2 À 23 यूरे जिली आपके का बिली आपके का म은 रही हैं। 31 और 21ب या के अंपके का में पके का हम स्ञर चोरी रहीं. में तुफान यास के इंट्री हो चुकी है आपको बता दें कि इसको लेकर के आठ कंट्रोल रूम से निगरानी की जा रही है तो लगतार जिस तरीके से तुफान यास का खत्रा बढ़ता जा रहा है और जिस रफतार के साथ यास तुफान आगे बढ़ता हुआ जा रहा है तो अब जारखंड में भी इंट्री हो चुकी है दोबहर करीब देड़ बजे तक तुफान कमजूर पढ़कर बहद खतरनाक से खतरनाक स्रेडी में बदल गया है और दस किलोमेटर पती घंटे की गती से बढ़ने लगा है इसके बाद तुफान का रात एक बजे पुर्विस सिह भूम के बहरा गोड़ा की जगा पश्चमी सिह भूम के टोंटो से जारखंड में परवेश हुआ है उस समय गती 50 से 60 किलोमेटर पती घंटे थी एधर यास के असर से राची समय जारखंड के कीस जिलों में 24 घंटे से बारिश होती रही है जमशेदपूर धनबाद में तेज हवा के कारण कई पेड बिजली पोल गिर गए जिससे बिजली आपूर्ती बाधित रही और 27 और 28 को भी पूरे राज्ज में बारिश के आसार नजर आ रहे हैं और इसी खबर पर अधिक जनकारी के लिए हमारे समपादक कुंदन करतक जो हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं कुंदन जी जिस तरीके से ये देखा जा रहा है कि अब जारखंड में भी यास तुफान की इंट्री हो चुकी है और काफी कुछ नुकसान भी हुआ है क्या है वहाँ के ताजा हालात है धारखंड में और धारखंड के तवाम दिवे बारिष की कपिछ में है ताथी आज देव राख जी तीराख धारखंड में प्रवेश की सूचना है और उमीद ही है कि धीए धीवे धारखंड के तमाम राज्यों में जो तुफानी हवाएं हैं हवाओं का प्रवाओं का प्रवाओं का पूचना आ रही है जिसमें कूली सिंग्भूं, पर्शिमी सिंग्भूं, सराइक्डेगा, खल्ठावा, सिंदेगा, मुंतीश काईवात और मौसम केमल में इस तरिके से सूचना भी है कि इसका प्रवाओ अज दोपहर करें का धारखंड में और बरताथ बारिश की सम्हावना कल तक बताई जा रही है और उमीद की जा रही है कि धारखंड के समाम इलाकों में हल्की से भारी बारिश मर्जम दलगे की बारिश से जारखंड के वो कौन से लाके हैं वो कौन से हिस्से हैं जो इस तुफान से जादा प्रभावित हुए हैं और इसको लेकर कि आपदा प्रबंधन विभाग के तरफ से किस तरीके के इंतिजाम किये गए हैं बता दूं कि जिलों में अभी तक प्रभाव देखा गया है हलांकि परसों देर रात से बर्था बारिश जारखंड के लग्मक कमान दिलों में हो रही हैं लेकिन कल देर रात इन जिलों से तुपान के आने की तूचना है उसमें पूर्गी सिंग्भों जंशेटपूर पश्णी सिंग्भों चाईवाथा तरायके लग्षक्तावा सिंदेगा चाईवाथा ये जिले हैं जिलों में तूचना आ रही है और साथे आपको बताते हैं कि जो आपदा प्रवंधर लिवाथा है उसमें चौविश के चौविश विला के उपायुस्तों को मिल्जेश दे रखा है बिल्ली की बिवस्ता को निश्चित करने की लिए क्योंकि बहुंकि बहुंसारे ऐसे अस्पतालों में कोरोना मरीजों क पर लिए कि लाज कर रहा है ऐसे में बिल्ली की बिवस्ता सुचावुस्ते रखने की जरूरत है क्योंकि उस अस्पताल की बिवस्ता चीज रहे हैं दूसरी तो बिल्ली विवाथ के जितने भी अधितारी सर्विश से सब लोगों की खुट्पीयों को रद करके उन्हें दूसरे सरफ स्रफों पर यातया कि तरोग उससे जादी रखने के लिए पेड़े जिरने या आवाजमन बाविश होने की तूचना पर उसे जल्दी से जल्दी कीर कर लेने की जिए अलग से कीमों को तानाथ कर दिया गया है क्योंकि अभी सम्भादा यह जाता ही जाद नही जी बहुत बहुत शुक्र या तमाम जानकारी के लिए आपको बताते चली कि जारखट में तुफान की इंट्री हो चुकी है और इससे कई इलाकों में नुकसान भी पहुँचा है और आपदा प्रमंधन विभाग काफी सतर्क भी नजर आ रही है अब चलते जलते एक नजर सुरुखियों पे डालते हैं नितीज सरकार का बड़ा फैसरा लॉकडाउन में भी समविदा कर्मियों को मिलेगा वेतन समविदा कर्मियों के वेतन में होगे वर्धी पट्टा नगर निगम ने दी बड़ी रहत लोकडाउन में बंद दुकानों को नहीं देना होगा सफाई टैक्स निगम कर्मियों को कुरोना काल में बोनस की सौगाथ प्यार में कुरोना के संकर्मन के मामलों में कभी हॉस्पिटल में बेड खाली होने पर भी नहीं थम रहे मौते 24 घंटे में 104 लोगों ने तोड़ा दम वहीं जारखट में सामने आये कोविड-19 के 247 नए मौमले बीते 24 घंटे में होई 20 लोगों की मौत राची में